इस संसार में बहुत कुछ ऐसा है जो दिखाई नहीं देता। ऐसे भी कुछ तत्व सृष्टि में मौजूद है जो नजर नहीं आते। तो क्या वे वस्तुएं, वे तत्व एग्जिस्ट नहीं करते? क्या जो इन स्थूल आंखों से दिखाई देता है उतना ही संसार है? जो पदार्थ सूक्ष्म है उनका कभी क्या साक्षात्कार नहीं होगा? राजा प्रदेशी उसी वस्तु को मानता है जो सामने नजर आती हो। वह प्रत्यक्षवादी है। इसी कारण वह आत्मा का स्वीकार नहीं करता, क्योंकि वह प्रत्यक्ष में दिखती नहीं है। आत्मा को न मानने का यह परिणाम है कि वह अधर्मी है तथा उसे पाप से डर नहीं लगता। स्पष्ट है, जो आत्मा को नहीं मानता वह परलोक को कैसे मानेगा? इसलिए वह समझता है न कोई करता न कोई भोगता। जब आत्मा ही नहीं तो कर्म का फल कौन भोगेगा? इसी कारण राजा प्रदेशी बेधड़क होकर पाप में लगा रहता है। उसके पाप का मूल कारण नास्तिकवाद है। आत्मा और शरीर एक है, यह बात राजा प्रदेशी सिर्फ कहता ही नहीं है, बल्कि तर्क भी देता है, अपने मत की अनेक उदाहरणों से पुष्टि भी करता है। वह केशी स्वामी से कहता है, हे मुने, आप जीववादी हो, आस्तिक हो, मगर मैं ऐसा नहीं मानता। मेरा ये विश्वास है जीव एवं शरीर एक ही है। मैं आत्मा की सत्ता को स्वीकार नहीं करता। मैं नास्तिक हूँ, मैं तार्किक हूँ, मैं प्रत्यक्षवादी हूँ, इसलिए मैं प्रत्यक्ष में ही आत्मा को देखना चाहता हूँ। जब आत्मा ही नहीं तो पुण्य और पाप भी निराधार है। ऐसी स्थिति में कर्म और मोक्ष आदि का भी क्या प्रमाण हो सकता है? यह सुनकर महामुनि केशी स्वामी बोले, हे राजन, ऐसा आवश्यक नहीं होता कि प्रत्येक पदार्थ की स्थिति प्रत्यक्ष प्रमाण से हो। अनुमान प्रमाण से भी सिद्धि होती है, आगम प्रमाण से भी सिद्धि होती है। तनिक सोचो हे प्रदेशी, शरीर में कोई अलौकिक तत्व ऐसा है जो जानता है, देखता है या जिसके होने पर शरीर कार्य करता है। ऐसा कुछ है जिसके न होने पर शरीर के सारे अंग कार्य नहीं करते। शरीर से भिन्न जो सत्ता है वही तो आत्मा है, जिसके बल पर शरीर कार्य करता है।
इस तरह अनुमान प्रमाण से आत्मा की सिद्धि होती है और आगम प्रमाण की सिद्धि तीर्थंकर परमात्मा की ये वाणी है, यही तो प्रमाण है। शरीर का नाश होने पर भी जीव का नाश नहीं होता, क्योंकि आत्मा अमर है, अविनाशी है, अखंड है। तब राजा प्रदेशी ने कहा, हे महात्मन, आप मात्र सिद्धांत की बात करते हो, किंतु मेरे पास अनेक तर्क है। जैसे मैं आत्मा को नहीं मानता, मेरे दादा भी नहीं मानते थे। आपके सिद्धांत अनुसार वे पापी एवं अत्याचारी हुए, बल्कि अपने कर्मों का फल भोगने के लिए आपके मत के अनुसार वे अवश्य ही नरक में गए होंगे। मेरे दादा मुझसे अत्यधिक मोह रखते थे। यदि मरने के बाद भी आत्मा होती तो वे मुझे यहाँ हाजिर होकर अवश्य बताते कि मैंने पाप किया है, जिसका फल मैं नरक में भोग रहा हूँ। इसलिए तुम पाप मत करो, वरना इसका अंजाम बुरी तरह से भोगना पड़ेगा। मगर मरने के बाद आज तक वे ऐसा कहने नहीं आए। इस कारण मैं कहता हूँ, आत्मा नाम की कोई चीज नहीं है। यदि आत्मा अमर होती तो मेरे दादा अवश्य मुझे पाप से बचाने आते, इसलिए मेरी मान्यता सत्य है। यह सुनकर महामुनि केशी स्वामी ने कहा, हे राजन, आपका यह तर्क एकांगी है, वन डायमेंशनल है, इसलिए इससे यह सिद्ध नहीं होता कि आत्मा नहीं है। एक बात को पहले समझ लो, जीव जब इस शरीर को छोड़कर जाता है तो उसके पुनः न आने के कुछ कारण है। जब कोई मरता है तो देव, नरक, तिर्यंच, मनुष्य, इन चार गतियों में जा सकता है। यदि कोई पशु योनि में गया तो वह इतना परवश है कि आ नहीं सकता। मनुष्य भी स्व इच्छा से दूसरे शरीर में नहीं जा सकते। मनुष्य और तिर्यंच इन दो गतियों में शरीर एवं आयुष्य का भी बंधन है। इसलिए पूर्व जन्म में कोई किसी से कितना ही प्यार रखता हो, किंतु वह नहीं आ सकता। आपके दादा नरक में गए हैं और नरक से जीव क्यों नहीं आ सकता? उसके चार कारण तुम मुझसे सुनो। नंबर वन, नरक में रहा जीव वहाँ के दुखों से अत्यंत पीड़ित है, इसलिए उसे यहाँ आने का विचार तक ही नहीं आता। कदाचित वह नरक से निकलने का प्रयास करे तो वहाँ के क्षेत्रीय पर्यावरण का प्रभाव ही ऐसा है कि उसके अंगोपांग टूट टूट कर बिखर जाते हैं, जिससे वह चाहते हुए भी नहीं आ पाता। सचमुच नारकियों की क्षेत्र वेदना अपरंपार है। नंबर टू, वहाँ के नरकपाल परमाधर्मी देव उन्हें नरक से निकलने नहीं देते। विविध प्रकार की यातनाएँ देने वाले परम अधर्मी नरकपाल से नारकी जीव इतने व्याकुल, इतने घबराए हुए रहते हैं कि यहाँ के संबंधों का उन्हें विचार तक ही नहीं आता। नंबर थ्री, नारकी जीव के पाप कर्म उन्हें मकड़ी के जाल में फंसे कीड़े की तरह रोक कर रखता है, वहाँ से निकलने नहीं देता। हालाँकि तत्काल उत्पन्न नारकी यहाँ आने की बार बार इच्छा करता है, मगर अपने असाता वेदनीय कर्म को भोगे बिना वे वहाँ से निकलने में कदापि समर्थ नहीं हो पाते। नंबर फोर, जब तक नरक के आयुष्य की स्थिति पूरी नहीं होती तब तक नारकी जीव मनुष्य लोक में आने की इच्छा रखते हुए भी वहाँ से आ नहीं सकते। इसलिए राजन, हो सकता है आपके दादा भी नरक में से आने की इच्छा अवश्य रखते होंगे, मगर वेदना, विवशता, कर्म भोग एवं आयुष्य, इन चार कारणों से वे अपने प्रिय पौत्र के पास आने में समर्थ नहीं है। इसलिए इसका कारण यह नहीं कि आत्मा नहीं है। तुम इस बात पर श्रद्धा करो, जीव भिन्न है और शरीर भिन्न है। कल्पना करो, आपके राज्य में एक घोर अपराधी है जिसे तुमने बड़ी मुश्किल से पकड़ा है। निश्चित है पकड़ने के बाद आप शीघ्र उसके लिए मृत्युदंड घोषित करोगे। यदि वह अपराधी आपके चरणों में गिड़गिड़ाकर बारंबार यह विनती करे कि मुझे कुछ देर के लिए छोड़ दो ताकि मैं अपने परिवारजनों से कह दूं कि तुम ऐसा घोर अपराध मत करना, वरना मेरी तरह तुम्हें भी सजा मिलेगी। हे राजन, क्या तुम उसे कुछ देर के लिए छोड़ना चाहोगे? क्या उस अपराधी की बात पर भरोसा करोगे?
इसी तरह समझ लो, पाप आत्मा नरक में जाता है और वहाँ पाप की उसे भारी सजा मिलती है। परमाधर्मी देव भी उन्हें पकड़ पकड़ कर अति घोर वेदना देते हैं। वे उन्हें क्षण मात्र के लिए भी कहीं जाने नहीं देते। ऐसी स्थिति में चाहते हुए भी तुम्हारे दादा तुम्हें कुछ कहने कैसे आ सकते हैं? तब राजा प्रदेशी ने कहा, हे महात्मन, आपने मेरे तर्क का जो समाधान दिया उससे मैं सहमत नहीं हूँ। मेरे पास अन्य तर्क भी है। मेरे दादा नास्तिक थे, किंतु मेरी दादी बहुत धार्मिक थी। दान पुण्य आदि सत्कर्म निरंतर करती थी। पूजा पाठ, धर्म आराधना भी वे अवश्य करती थी। वह मुझे बहुत चाहती थी। आपके मत के अनुसार वह निश्चित ही स्वर्ग में गई होगी। आज तक एक बार भी आकर दादी ने ऐसा क्यों नहीं कहा, हे प्रदेशी, तुम भी धर्म करो, अच्छे काम करो, तुम धार्मिक बनोगे तो तुम्हें भी मेरी तरह सुख मिलेगा। इसलिए हे मुनि, मैं कहता हूँ आत्मा नहीं है। यह सुनकर महाज्ञानी केशी स्वामी जी ने कहा, हे राजन, कल्पना करो, तुम अपनी दादी की तरह धार्मिक हो, प्रतिदिन पूजा करने देवालय जाते हो। एक दिन तुमने देव मंदिर में जाने हेतु स्नान किया और देव मंदिर की तरफ जाने लगे। उस समय शौचालय में बैठा एक व्यक्ति यदि तुम्हें आवाज देकर कहे, आप इधर आइए, तनिक यहाँ बैठिए, तो क्या आप उसकी बात मानोगे? क्या आप पीछे मुड़कर भी देखोगे? स्पष्ट है, देवालय में जाने वाले कदम शौचालय में क्यों जाना चाहेंगे? हे राजन, ठीक इसी प्रकार देवलोक में स्थित तुम्हारी दादी भी इस मनुष्य लोक की तरफ मुख करना भी नहीं चाहती। ऐसे में वह अपने सुखों का बयान यहाँ आकर कैसे करेगी? स्मरण रहे, स्वर्ग में उत्पन्न देव मनुष्य लोक में आना चाहे तो भी नहीं आ सकते। उसके पीछे यह चार कारण प्रमुख है। नंबर वन, स्वर्ग में उत्पन्न देव वहाँ की आकर्षक भोग सामग्री एवं सुख साधनों में खो जाता है। मानवीय सुखों में उसकी रुचि नहीं रहती, इसलिए वह क्यों यहाँ आना चाहेगा? नंबर टू, जब कोई देव स्वर्ग में पैदा होता है, तब उसका पूर्व जन्म का संबंध टूट जाता है एवं वहाँ के देवी देवता से मोह का बंधन जुड़ जाता है। आशय यह है, नए मोह बंधन में पड़कर वह पिछले संबंधों को भूल जाता है, इसलिए नहीं आ पाता। नंबर थ्री, दिव्य भोगों में मग्न वह देव सोचता है, अब जाता हूँ, अब जाता हूँ, थोड़ी देर में जाता हूँ। इतने में बहुत लंबा काल बीत जाता है। देवलोक की दो घड़ी और मनुष्य लोक में सात पीढ़ियां निकल जाती है। यूं वहां का आकर्षण इतना अधिक है कि वे चाहते हुए भी नहीं आ पाते और यहाँ के लोगों को विस्मरण कर देते हैं। नंबर फोर, मनुष्य का शरीर हाड़, मांस, खून, चर्बी, मल, मूत्र, वात, पित्त, कफ आदि पुद्गलों से बना है। ऐसे अशुचिमय पुद्गलों से बने शरीर से दुर्गंध इतनी भयंकर आती है कि आकाश में 500-500 योजन तक दुर्गंधित हवा दूषित कर देती है वातावरण को। स्वर्ग के सुगंधमय वातावरण में रहने वाले देवों के लिए यह दुर्गंध असह्य होती है। इस कारण वे देव अपने आने का विचार बदल देते हैं। अब तुम्हें स्पष्ट हो गया राजन, यदि तुम्हारी दादी यहाँ नहीं आ सकी तो उसका कारण स्वर्ग के अनुपम सुख भोगों की रुचि, ना कि स्वर्गलोक। इससे यह सिद्ध नहीं होता कि आत्मा नहीं है। आत्मा है, किंतु इन विशेष कारणों से वह मनुष्य लोक में नहीं आ पाता। यहाँ पर जानना यह है, देव और देवी मनुष्य लोक में आते भी है, मगर उसके पीछे भी चार कारण हैं। नंबर वन, स्वर्ग में उत्पन्न देव वहाँ के भोगों में लीन न होकर जब सोचते हैं कि गुरुजनों के उपदेश से मैंने सत्कार्य किए, परिणाम स्वरूप मुझे यह देव रिद्धि मिली है, इसलिए मुझे वहाँ जाकर अपने गुरुदेवों के प्रति कृतज्ञता ज्ञापित करनी चाहिए, उनकी भक्ति करनी चाहिए।
नंबर टू, देव देवी तप संयम व्रत नियम आदि चारित्र का पालन नहीं कर सकते, इसलिए मनुष्य लोक में विचरण करने वाले संयमी तपस्वी साधु साध्वियों को देखकर उनको साक्षात वंदन करने के भाव से देवी देवता यहाँ आते हैं। नंबर थ्री, पूर्व जन्म के माता पिता, पुत्र मित्र आदि स्वजन परिजनों की धर्म के प्रति आस्था बढ़ाने देवी देवता धरती पर आते हैं। नंबर फोर, देव बनने से पहले यदि मनुष्य लोक में किसी के साथ वचनबद्ध हो अथवा प्रतिज्ञा की हो तो उसकी पूर्ति के लिए वे मनुष्य लोक में आते हैं। इसके अलावा प्रतिशोध लेने के लिए भी देव धरती पर आते हैं। श्री राज प्रश्न सूत्र यहाँ पर ज्ञानार्थी को एक प्रबोध देता है। जैसे बीज के अभाव में वृक्ष की उत्पत्ति, स्थिति, वृद्धि एवं फल निष्पत्ति नहीं होती, ऐसे ही मैं आत्मा हूँ, शरीर से भिन्न हूँ, ऐसी सम्यक धारणा के अभाव में ज्ञान, दर्शन, चारित्र की उत्पत्ति, स्थिति, वृद्धि एवं फल की निष्पत्ति नहीं होती।